हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका MGV Study Point में। दोस्तों, हम आज बात करेंगे संविधान की प्रमुख तिथियां, जिसमें विभिन्न प्रकार के आयोग का आयोजन किया गया है। दोस्तों, ये सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं और कुछ टॉप क्वेश्चन जो पिछले एग्जाम में पूछे गए उन क्वेश्चन को भी शामिल किया गया है। तो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, लाइक शेयर भी करें और यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन फर्स्ट में पूछा है, कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? तो दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले भारत के संविधान निर्माण से पहले की बात है, कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? ऑप्शन ए 11 दिसंबर 1946, ऑप्शन बी 28 अगस्त 1946, ऑप्शन सी 24 मार्च 1946 और ऑप्शन डी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो दोस्तों, सही आंसर है ऑप्शन सी 24 मार्च 1946 को कैबिनेट मिशन भारत आया था। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो में संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? दोस्तों, यहाँ पूछा गया संविधान सभा की जो प्रथम बैठक थी वो कब हुई थी? ऑप्शन ए 9 दिसंबर 1946, ऑप्शन बी 28 अगस्त 1947, ऑप्शन सी 24 मार्च 1946, ऑप्शन डी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। तो दोस्तों, सही आंसर है ऑप्शन ए 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन में बात कर रहे हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के स्थायी सभापति कब बने थे? तो दोस्तों, यहाँ पे पूछा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के स्थायी सदस्य कब बने थे? तो ऑप्शन ए 11 दिसंबर 1946 को, ऑप्शन बी 28 अगस्त 1947 को, ऑप्शन सी, ऑप्शन सी में पूछा है 24 मार्च 1946 को और ऑप्शन डी दे रखा है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो दोस्तों, सही आंसर है ऑप्शन ए 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारतीय संविधान सभा के स्थायी सदस्य बने थे।
दोस्तों 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की दूसरी बैठक भी हुई थी, जिसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी सभापति नियुक्त किया गया था। और दोस्तों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार। दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार में पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्तुत कब किए गए थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में उद्देश्य कब प्रस्तुत किए थे? तो ऑप्शन ए तेरह दिसंबर 1946, ऑप्शन बी 28 अगस्त 1947, ऑप्शन सी 28 मार्च 1946, ऑप्शन डी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन ए तेरह दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्तुत किए थे। तो दोस्तों सही आंसर ए है और 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की तीसरी बैठक हुई थी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच में भारत स्वतंत्र कब हुआ था? भारत को स्वतंत्रता कब प्राप्त हुई थी? तो दोस्तों ऑप्शन ए 11 दिसंबर 1946, ऑप्शन बी 15 अगस्त 1947, ऑप्शन सी 24 मार्च 1946 और ऑप्शन डी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन बी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत स्वतंत्र हुआ था। और दोस्तों अगर यहाँ पूछा जाए गणतंत्र, भारत का गणतंत्र, तो दोस्तों वो है 26 जनवरी 1950। भारत का संविधान लागू हुआ था 26 जनवरी 1950, जिसको गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है, और स्वतंत्र दिवस के रूप में 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः में हम बात कर रहे हैं प्रारूप समिति का गठन कब हुआ था? प्रारूप समिति का गठन कब हुआ था? ऑप्शन ए 11 दिसंबर 1946 को, ऑप्शन बी 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, ऑप्शन सी 24 मार्च 1946 और ऑप्शन डी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन डी। दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन बी 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रारूप समिति का गठन किया गया था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर संविधान सभा के में संविधान को अंगीकार यानी स्वीकार अधिनियम व आत्मसमर्पित कब किया था? तो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि स्वीकार कब किया गया था। संविधान सभा में संविधान को कब स्वीकार किया गया था? ऑप्शन ए 11 दिसंबर 1946, ऑप्शन बी 28 अगस्त 1947, ऑप्शन सी 24 मार्च 1946 और ऑप्शन डी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। दोस्तों 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान सभा ने संविधान को अंगीकार किया था और ये हमारी प्रस्तावना में लिखित है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ में राष्ट्रगान जनगण मन, राष्ट्रगान जनगण मन कब अपनाया गया था? दोस्तों यहाँ पे जनगण मन का पूछा राष्ट्रगान, ऑप्शन ए 11 दिसंबर 1946, ऑप्शन बी 28 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन सी 24 मार्च 1946 और ऑप्शन डी 24 जनवरी 1950। दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन डी 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान जनगण मन को स्वीकार किया गया था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नौ में प्रथम राष्ट्रपति का चुनाव कब हुआ था? दोस्तों यहाँ पे पूछा है प्रथम राष्ट्रपति का चुनाव कब हुआ था। ऑप्शन ए 11 दिसंबर 1946 को, ऑप्शन बी 28 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, ऑप्शन सी 24 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को और ऑप्शन डी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो दोस्तों सही आंसर है प्रथम राष्ट्रपति चुनाव 24 जनवरी 1950 को हुआ था, 24 जनवरी 1950 को। दोस्तों यहाँ पे 24 जनवरी 1950 ऑप्शन यहाँ पे 50 है। 24 जनवरी 1950 को प्रथम राष्ट्रपति चुनाव हुआ था।
चलिए दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस में पूछा है, चुनाव निर्वाचन आयोग का गठन कब किया गया था? चुनाव निर्वाचन आयोग का गठन कब किया गया था? तो ऑप्शन ए ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन बी पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, ऑप्शन सी चौबीस मार्च उन्नीस सौ छियालीस और ऑप्शन डी छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास। तो दोस्तों निर्वाचन आयोग का गठन सही ऑप्शन है बी, पच्चीस जनवरी 1950 को निर्वाचन आयोग का गठन किया। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में भारत का संपूर्ण संविधान, भारत का जो संपूर्ण संविधान कब लागू हुआ था? तो दोस्तों यहाँ पे पूछा है कब लागू हुआ था, तो यहाँ पे ऑप्शन ए ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन बी अट्ठाईस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन सी चौबीस मार्च उन्नीस सौ छियालीस और ऑप्शन डी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन डी छब्बीस जनवरी 1950 को भारत का संपूर्ण संविधान लागू हुआ था और भारत एक गणतंत्र राज्य बना था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह में दे रखा है भारतीय गणतंत्र की स्थापना कब हुई थी? भारत में गणतंत्र, ऑप्शन ए ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन बी अट्ठाईस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन डी चौबीस मार्च उन्नीस सौ छियालीस और ऑप्शन डी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन डी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को भारत गणतंत्र की स्थापना हुई थी, भारतीय गणतंत्र की, और उसी दिन भारत का संविधान लागू हुआ था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह, राज चिन्ह है कब अपनाया गया था? राज चिन्ह यानी भारत के राष्ट्रीय प्रतीक जो चिन्ह थे वो कब अपनाए गए थे? तो ऑप्शन ए ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन बी अट्ठाईस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन सी चौबीस मार्च उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन डी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन डी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को राज चिन्ह अपनाया गया था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह में हम बात करेंगे योजना आयोग। योजना आयोग का गठन कब हुआ था?
दोस्तों इसमें ऑप्शन ए 11 दिसंबर 1946, ऑप्शन बी 28 अगस्त 1946, ऑप्शन सी 15 मार्च 1950 और ऑप्शन डी 26 नवंबर 1950। तो दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन सी 15 मार्च 1950 को योजना आयोग का गठन किया गया था। दोस्तों योजना आयोग है वो अब नीति आयोग बन गया है। क्या बन गया है? अब योजना आयोग न रह करके क्या बन गया है? नीति आयोग बन गया है। और ये नीति आयोग एक जनवरी 2015 को बन गया है। दोस्तों यहाँ पे जो योजना आयोग का स्थान है वो किसने ले लिया है? नीति आयोग ने ले लिया है। तो नीति आयोग अब क्या बन गया है? योजना आयोग अब क्या बन गया है? नीति आयोग। एक जनवरी 2015 से योजना आयोग का नाम बदल दिया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में। चलिए दोस्त next question number next question number पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में पूछा है प्रथम वित्त आयोग का गठन कब किया गया था? दोस्तों यहाँ पे पूछा है प्रथम वित्त आयोग का गठन कब किया गया था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन बी उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन सी उन्नीस सौ इक्यावन, ऑप्शन डी उन्नीस सौ उनचास। दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन ए उन्नीस सौ इक्यावन। प्रथम प्रथम वित्त वर्ष। तो सही आंसर है ऑप्शन सी उन्नीस सौ इक्यावन में वित्त वर्ष का गठन किया गया था। तो दोस्तों वित्त वर्ष एक अप्रैल से शुरू होता है और इकतीस मार्च को कंप्लीट होता है। वित्त वर्ष एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक होता है। तो ये वित्त वर्ष का गठन है वो उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह में दे रखा है प्रथम राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ था? राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ था? तो यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है ऑप्शन ए बीस जून उन्नीस सौ इक्यावन, ऑप्शन बी अट्ठाईस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस और ऑप्शन सी चौबीस मार्च उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन डी छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास। दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन ए प्रथम राष्ट्रपति शासन 20 जून उन्नीस सौ इक्यावन को पंजाब राज्य यानी पेप्सू पंजाब में लागू हुआ था।
चलिए दोस्तों next question number next question, प्रथम आम चुनाव कब हुए थे? दोस्तों यहाँ पे पूछा है प्रथम आम चुनाव कब हुए थे। ऑप्शन ए उन्नीस सौ पैंतालीस छियालीस, ऑप्शन बी उन्नीस सौ छियालीस सैंतालीस, ऑप्शन डी उन्नीस सौ इक्यावन बावन और ऑप्शन डी उन्नीस सौ उनचास पचास। दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन सी उन्नीस सौ पचास इक्यावन में प्रथम आम चुनाव हुए थे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अठारह। क्वेश्चन नंबर अठारह में संविधान के तहत राष्ट्रपति का विधिवत चुनाव कब शुरू हुआ है? तो दोस्तों यहाँ पूछा है राष्ट्रपति का विधिवत चुनाव कब शुरू हुआ है। ऑप्शन ए दिसंबर 1946 में, ऑप्शन बी अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में, ऑप्शन सी मई उन्नीस सौ बावन में, ऑप्शन डी नवंबर उन्नीस सौ उनचास में। दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन सी मई उन्नीस सौ बावन में राष्ट्रपति का जो विधिवत, दोस्तों यहाँ पर हम बात कर रहे हैं विधिवत चुनाव की, जिसमें राष्ट्रपति का चुनाव हुआ था। दोस्तों इससे पहले राष्ट्रपति का एक चुनाव आया था, राष्ट्रपति का चुनाव जो 25 जनवरी 1950 को भी हुआ था, लेकिन विधिवत रूप से जो चुनाव राष्ट्रपति का चुनाव हुआ वो मई उन्नीस सौ बावन से शुरू हुआ था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 में हम बात कर रहे हैं राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था? राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था? <clears throat> तो दोस्तों ऑप्शन ए 11 दिसंबर 1946, ऑप्शन बी 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन, ऑप्शन सी 24 मार्च उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन डी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। तो दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन बी, ऑप्शन बी 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 में हम बात करेंगे सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ था? सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ था? ऑप्शन ए 11 दिसंबर 1946, ऑप्शन बी 28 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन सी 24 मार्च उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन डी 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन। दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन डी 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को सामुदायिक विकास कार्यक्रम शुरू हुआ था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21।
क्वेश्चन नंबर 21 में पूछा है, हिंदू विवाह अधिनियम कब पारित हुआ था? दोस्तों यहाँ पे हिंदू विवाह अधिनियम ऑप्शन ए 1955 में, ऑप्शन बी 1947 में, ऑप्शन सी 1946 में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ उनचास में। दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन ए 1955 में हिंदू विवाह अधिनियम पारित हुआ था, जिसमें हिंदू विवाह के लिए विभिन्न प्रकार के नियम बने हुए हैं। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन नंबर 22 में पंचायती राज का विधिवत प्रारंभ कब से हुआ था? दोस्तों यहाँ पे जो पंचायती राज है उसका विधिवत यानी लगातार प्रारंभ कब से हुआ? ऑप्शन ए 11 दिसंबर 1946 को, ऑप्शन बी 28 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, ऑप्शन सी 24 मार्च 1946 को, ऑप्शन डी 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। दोस्तों सही आंसर है 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज का विधिवत प्रारंभ माना जाता है। पंचायती राज का विधिवत प्रारंभ 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के, राजस्थान के नागौर जिले से, कहाँ से? राजस्थान के नागौर जिले से प्रारंभ माना जाता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेईस, क्वेश्चन नंबर तेईस में पूछा है, प्रथम बार राष्ट्रीय आपातकाल कब लागू हुआ था? दोस्तों यहाँ पे पूछा है जो पहली बार राष्ट्रपति आपातकाल कब लागू हुआ था, जिसको हम धारा एक सौ चौवालीस बोलते हैं। ऑप्शन ए 11 दिसंबर 1946, ऑप्शन बी 28 अगस्त 1946, ऑप्शन सी 24 मार्च 1946 और ऑप्शन डी 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ। तो दोस्तों सही आंसर है 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था। पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ था? 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ। और दोस्तों ये अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत इसकी घोषणा की जाती है। तीन सौ बावन में इसकी घोषणा की जाती है राष्ट्रपति शासन की। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, क्वेश्चन नंबर 24 में पूछा है, प्रथम बार लोकसभा कब भंग हुई थी? दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है कि जो लोकसभा है उसको पहली बार कब भंग किया गया था या कब भंग हुई थी।
तो ऑप्शन ए 1946 में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ सैंतालीस में, ऑप्शन सी 1970 में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ उनचास में। दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन सी 1970 में प्रथम बार लोकसभा भंग हुई थी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 में प्रथम बार मध्य अवधि चुनाव कब हुए थे? प्रथम बार मध्य अवधि चुनाव कब हुए थे? तो दोस्तों यहाँ पे पूछा है कि प्रथम बार मध्य अवधि चुनाव, ऑप्शन ए 1950, ऑप्शन बी 1971, ऑप्शन सी 1946 और ऑप्शन डी उन्नीस सौ उनचास। तो दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन बी, प्रथम बार मध्य अवधि चुनाव उन्नीस सौ इकहत्तर में हुए थे। प्रथम बार मध्य अवधि चुनाव उन्नीस सौ इकहत्तर में हुए थे। और आम चुनाव दोस्तों यहाँ पे हमने पहले बात की थी आम चुनाव, आम चुनाव हुए थे उन्नीस सौ इक्यावन बावन में, उन्नीस सौ इक्यावन बावन में। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 26, क्वेश्चन नंबर 26 में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब बना था? वन्य जीवों को संरक्षित और सुरक्षित जीवन यापन करने के लिए तो दोस्तों यहाँ पे वन्य जीव संरक्षण अधिनियम ऑप्शन ए 1946, ऑप्शन बी उन्नीस सौ बहत्तर, ऑप्शन सी 1950 और ऑप्शन डी उन्नीस सौ उनचास। तो दोस्तों सही आंसर है वन्य जीव संरक्षण अधिनियम ऑप्शन बी उन्नीस सौ बहत्तर में बना था। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में। चलिए दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस में पूछा है बंधुआ मजदूर व्यवस्था निवारण अधिनियम कब लागू हुआ था? बंधुआ मजदूरी निवारण अधिनियम, तो ऑप्शन ए उन्नीस सौ पिचहत्तर, ऑप्शन बी उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन सी उन्नीस सौ छियालीस और ऑप्शन डी उन्नीस सौ उनचास। तो दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन ए उन्नीस सौ पिचहत्तर में बंधुआ मजदूर व्यवस्था निवारण अधिनियम लागू किया गया था। चलिए दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, आंतरिक अशांति के कारण प्रथम बार कब आपातकाल लागू हुआ था? आंतरिक अशांति के कारण प्रथम बार, तो दोस्तों यहाँ पे पूछा है कि आंतरिक अशांति के कारण, तो यहाँ पे ऑप्शन ए दे रखा है 11 दिसंबर 1946 को, ऑप्शन बी 28 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन सी 26 जनवरी उन्नीस सौ पिचहत्तर और ऑप्शन डी दे रखा है 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन सी 26 जनवरी 1975 को आंतरिक अशांति के कारण आपातकाल लागू किया गया। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उनतीस, क्वेश्चन नंबर उनतीस में पूछा गया है विपक्ष के नेता को मान्यता एवं वेतन भत्ते अधिनियम कौन सा है? विपक्ष के नेता को मान्यता एवं वेतन भत्ते, तो ऑप्शन ए दे रखा है उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन बी दे रखा है उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन सी, ऑप्शन सी और बी दोनों, और ऑप्शन डी 1977। तो दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन डी 1977 में विपक्ष के नेता को एक तो मान्यता और उसके वेतन और भत्ते सभी निहित है। विपक्ष के नेता की मान्यता, वेतन भत्ते ऑप्शन डी 1977 में निहित है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीस, क्वेश्चन नंबर तीस में दे रखा है वन संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ था? दोस्तों यहाँ पे वन संरक्षण, पहले अपनों ने वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर पढ़ा था और अब है वन जीव संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ था? Option A 1980, option B उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन सी उन्नीस सौ छियालीस और ऑप्शन डी उन्नीस सौ उनचास। दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन ए 1980 में वन संरक्षण अधिनियम लागू हुआ था। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर इकतीस, क्वेश्चन नंबर इकतीस में हम बात कर रहे हैं पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ था? पर्यावरण संरक्षण, तो ऑप्शन ए उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन बी उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन सी उन्नीस सौ छियासी, ऑप्शन डी उन्नीस सौ उनचास। दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन सी उन्नीस सौ छियासी में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम लागू किया गया था। चलिए दोस्त next question, next question, next question में पूछा है बाल श्रम निषेध अधिनियम यानी चौदह वर्ष से कम उम्र के बालकों को किसी कार्य में या किसी प्रकार का श्रम करवाना निषेध है, तो ये अधिनियम कब पारित हुआ था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ छियासी, ऑप्शन बी उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन सी उन्नीस सौ छियालीस और ऑप्शन डी उन्नीस सौ उनचास। तो दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन ए उन्नीस सौ छियासी में बाल श्रम निषेध और अधिमन नियम अधिनियम लागू हुआ था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तिहत्तर तैतीस, क्वेश्चन नंबर तैतीस, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम कब लागू हुआ था? ऑप्शन ए ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन बी चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे, ऑप्शन सी चौबीस मार्च उन्नीस सौ छियालीस और ऑप्शन डी छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास। तो दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन बी चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को तिहत्तरवां संविधान संशोधन किया गया था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौंतीस, क्वेश्चन नंबर चौंतीस में पूछा गया है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यानी ईवीएम का प्रथम बार प्रयोग कब किया गया था? प्रथम बार प्रयोग कब किया गया था? तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन ऑप्शन ए दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन बी अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन सी मार्च उन्नीस सौ छियालीस और ऑप्शन डी नवंबर उन्नीस सौ अठानवे। तो दोस्तों सही आंसर है प्रथम बार इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ईवीएम का प्रयोग नवंबर उन्नीस सौ अठानवे में किया गया था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतीस। क्वेश्चन नंबर पैंतीस में बात कर रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यानी ईवीएम किस राज्य के संपूर्ण विधानसभा के चुनाव कराएँगे? ऑप्शन दोस्तों यहाँ पे ये क्वेश्चन मिस हो गया है, इसमें यहाँ पे विधानसभा चुनाव कराएँगे। तो यहाँ पे पूछा गया है, चलो क्वेश्चन सही है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ईवीएम किस राज्य के संपूर्ण, तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं किस की जगह, एक तो हम बता देते हैं कब और राज्य। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कब यानी विधानसभा के चुनाव है वो कब करवाएँगे। तो ऑप्शन ए है दिसंबर 1946, ऑप्शन बी है आठ अगस्त उन्नीस ऑप्शन सी है मार्च उन्नीस सौ छियालीस और ऑप्शन डी है जून उन्नीस सौ निन्यानवे। तो दोस्तों यहाँ पे सही आंसर है ऑप्शन जून उन्नीस सौ निन्यानवे में। दोस्तों यहाँ पे हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ईवीएम का किस राज्य, तो राज्य का नाम यहाँ पे गोवा है। गोवा राज्य का संपूर्ण, गोवा राज्य के संपूर्ण विधानसभा चुनाव है वो ईवीएम के द्वारा जून 1999 में करवाया गया था। तो दोस्तों यहाँ पे राज्य का अगर नाम पूछा जाए तो प्रथम बार इलेक्ट्रिक मशीन वोटिंग मशीन से विधानसभा के सारे चुनाव है वो गोवा राज्य में करवाए गए थे। और कब करवाए गए थे? तो जून 1999 में करवाए गए थे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छत्तीस। क्वेश्चन नंबर छत्तीस में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ईवीएम से संपूर्ण लोकसभा चुनाव कब करवाया गया था? तो दोस्तों यहाँ पे संपूर्ण लोकसभा चुनाव बोले तो पूरे भारत में ऑप्शन ए 1986 में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन सी 2004 और ऑप्शन डी 1946। तो दोस्तों यहाँ पे सही आंसर है लोकसभा के संपूर्ण लोकसभा के चुनाव 2004 में, ऑप्शन सी सही है। यहाँ पे संपूर्ण लोकसभा चुनाव ईवीएम द्वारा 2004 में चौदहवीं लोकसभा में किया गया था। कब किया गया था? चौदहवीं लोकसभा के चुनाव करवाए थे संपूर्ण भारत में, संपूर्ण लोकसभा चुनाव। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सैंतीस, क्वेश्चन नंबर सैंतीस में पूछा है सूचना का अधिकार अधिनियम, सूचना का अधिकार अधिनियम कब प्रारंभ हुआ था? तो ऑप्शन ए 12 अक्टूबर 2005, ऑप्शन बी 28 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन सी 24 मार्च उन्नीस सौ छियालीस और ऑप्शन डी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। तो दोस्तों सही आंसर है 12 अक्टूबर 2005 से सूचना का अधिकार, जिसको हम आर टी आई बोलते हैं, ये लागू हो गया था 12 अक्टूबर 2005 से सूचना का अधिकार अधिनियम। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अड़तीस, क्वेश्चन नंबर अड़तीस में राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कब लागू हुआ था, कब प्रारंभ हुआ? ऑप्शन ए दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन बी 28 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन सी 2 अक्टूबर 2005 और ऑप्शन डी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। तो दोस्तों यहाँ पे हम बात करें राष्ट्रीय रोजगार ग्रामीण रोजगार गारंटी, तो ये 2 अक्टूबर 2005 को, 2 अक्टूबर 2005 को जम्मू कश्मीर को छोड़ करके संपूर्ण भारत में लागू हुआ था 2 अक्टूबर 2005 को। चलिए दोस्तों next question number next question में हम बात कर रहे हैं राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम संपूर्ण देश में कब लागू हुआ था? तो दोस्तों यहाँ पे संपूर्ण देश में, तो यहाँ हम जम्मू कश्मीर को भी साथ में शामिल करेंगे। तो ऑप्शन ए 11 दिसंबर 1946, ऑप्शन बी 28 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन सी 24 मार्च 1946 और ऑप्शन डी 1 अप्रैल 2008। तो दोस्तों सही ऑप्शन है 1 अप्रैल 2008 को संपूर्ण भारत में राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम लागू हो गया था, जो संपूर्ण देश में। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 में हम बात कर रहे हैं निःशुल्क व अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा अधिनियम कब लागू हुआ था? तो ऑप्शन ए 11 दिसंबर 1946, ऑप्शन बी 28 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन सी 24 मार्च 1946 और ऑप्शन डी 1 अप्रैल 2010। तो दोस्तों सही आंसर है डी 1 अप्रैल 2010 से निःशुल्क व अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा अधिनियम लागू किया गया था। सही आंसर है 1 अप्रैल 2010 से संपूर्ण निःशुल्क व अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा। दोस्तों ये निःशुल्क ये अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा है वो एक मूल कर्तव्य भी है, ग्यारहवां कर्तव्य जो शिक्षा से संबंधित है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इकतालीस। क्वेश्चन नंबर इकतालीस में हम बात कर रहे हैं लोकसभा और विधानसभाओं में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और आंग्लीय आंग्ल भारतीय समुदाय के आरक्षण कब तक है? ऑप्शन ए ग्यारह दिसंबर 1946, ऑप्शन बी 25 जनवरी 1920 और ऑप्शन सी 24 मार्च 1946 और ऑप्शन डी 1 अप्रैल 2010। तो दोस्तों यहाँ पे आंग्ल भारतीय समुदाय को अन्य पिछड़ा वर्ग और अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति को 25 जनवरी 2020 तक ये प्रावधान किया गया है। जो लोकसभा व विधानसभाओं से इनको आरक्षण प्रदान किया गया है। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही वीडियो। Thanks.